लालपुर के पास बस्ती में एक मंचूरियन का ठेला लगा करता था। उस ठेले को टिल्लू नाम का एक लड़का चलाया करता था। टिल्लू ने एक देसी कुत्ता पाल रखा था, जिसका नाम मोती था। मोती टिल्लू के लिए बेहद वफादार था, क्योंकि टिल्लू उसे रोज मंचूरियन खिलाया करता था।
मोती, छो, ये ले खाना आ गया।
मोती पूंछ हिलाते हुए मंचूरियन खाने लग जाता है।
क्या बात है टिल्लू बेटा, खूब खातिरदारी कर रहे हो अपने कुत्ते की। माँ बाप तो बचपन से ही छोड़ गए, यही एक है जो हमेशा मेरे साथ घूमता रहता है। बहुत अच्छा काम कर रहे हो बेटा, एक बेजुबान को तुम सहारा देकर रखे हो।
टिल्लू हर रोज मोती का खूब ख्याल रखा करता था। एक रोज टिल्लू बहुत तेज बुखार से तड़प रहा था। उस दिन तेज बारिश हो रही थी। मोती को यह आभास हो गया था कि टिल्लू जरूर किसी संकट में है। वो दौड़ के गया डॉक्टर के घर पर और भौंकने लगा।
भाग यहाँ से, क्यों भौंक रहे हो?
कुत्ता पूंछ हिलाते हुए डॉक्टर का कुर्ता पकड़ के खींचने लगा। डॉक्टर ने उसके गले पे बंधा काला धागा देखकर समझ लिया कि वो अपने मालिक के लिए भौंक रहा है।
क्या हुआ, तुम्हारा मालिक बीमार है क्या?
मोती सहमति में पूंछ हिलाने लगा।
रुको रुको, अभी मैं अपने बैग लेकर आ रहा हूँ।
डॉक्टर मोती के पीछे पीछे टिल्लू तक पहुंच जाता है।
अरे डॉक्टर साहब, आप यहाँ कैसे? बड़ा वफादार कुत्ता पाल रखा है भाई, तुम बीमार हो इसे पता चल गया, भौंक भौंक के मुझे यहाँ तक ले आया। बताओ क्या तकलीफ है? बुखार है डॉक्टर साहब, ठंड बहुत लग रही है। कोई बात नहीं, ये दवा खा लो, सुबह तक आराम मिल जाएगा।
टिल्लू पूरी रात दवा लेने के बाद ये सोचते रह जाता है कि कल मंचूरियन का ठेला कैसे लगाऊंगा, अगर ठीक ना हुआ तो। सोचते सोचते नींद आ गई और टिल्लू सो जाता है। अगली सुबह टिल्लू बेहद आराम महसूस करता है। डॉक्टर की दवाइयाँ काम कर चुकी रहती है।
अभी अच्छा लग रहा है, पता नहीं मेरा मोती रात में कुछ खाया भी होगा या नहीं। चलो आज उसके लिए कुछ अच्छा लेकर जाऊंगा।
टिल्लू बाहर निकलता है तो देखता है कि मोती उसके दरवाजे पर ही पूंछ हिलाते हुए उसका इंतजार कर रहा होता है।
मोती, मेरे मोती, आज तुम्हारे लिए कुछ स्पेशल लेकर आऊंगा।
मोती भौंकते भौंकते टिल्लू को खींचकर एक गुफा तक लेकर जाता है। उस गुफा में सारे सोयाबीन बिखरे हुए रहते हैं। टिल्लू मोती का इशारा समझ जाता है कि इस सोयाबीन के वो मंचूरियन बनाकर उसे खिलाए।
अजीब बात है, इस गुफा में ये सोयाबीन कहाँ से आ गए? अच्छा रुको, आज इसी का मैं मंचूरियन बनाकर खिलाऊंगा तुम्हें।
टिल्लू मंचूरियन बनाकर जैसे ही मोती को खिलाता है, वो झट से पूरा खा जाता है।
लगता है मेरे मोती को बहुत भूख लगी है।
सही कहा मालिक, मुझे काफी जोर से भूख लगी थी। मैं बता नहीं पाता था आपको, इसीलिए यहाँ पर लाया।
कुत्ते को बोलते हुए देखकर टिल्लू चौंक जाता है।
ये क्या, तुम बोलने कैसे लगी? मालिक, मुझे भौंक कर अपनी बात समझाने में बहुत तकलीफ होती थी। गुफा के सोयाबीन से आपका मंचूरियन जादुई हो गया, इसी के जादू से मैं अब बोलने लगा। तुम्हें कैसे पता कि ये गुफा के सोयाबीन के बारे में मोती? मालिक, जब आप मंचूरियन बेचने जाते थे तो मैं उसी गुफा में जाकर सो जाता था। वहीं पर मैंने एक बोलने वाले कुत्ते की आत्मा को इस सोयाबीन को लेकर आते देखा था।
गुफा में कुत्ते की आत्मा के साथ मोती की बातचीत।
तुम कौन हो और ये क्या लेकर आए हो?
इस सोयाबीन को पकवान बनाकर जो भी कुत्ता खाएगा वो मेरी तरह बोलने लग जाएगा।
क्या मैं भी बोलने लग जाऊंगा इससे बना पकवान खाकर?
हाँ, तुम भी बोलने लग जाओगे। अपने मालिक को कहना इसका कोई पकवान बनाकर तुम्हें खिलाए। मसालों के साथ मिलकर इसका जो भी पकवान बनेगा वो जादुई हो जाएगा। उसे खाने के बाद जादू से तुम भी बोलने लगोगे।
मेरा मालिक मंचूरियन बनाता है, क्या उससे ये सोयाबीन मंचूरियन जादुई हो जाएगा?
बिल्कुल हो जाएगा, तुम चिंता मत करो। जाओ अपने मालिक को यहाँ लेके आओ और उसे किसी भी तरह से इशारे देकर इस सोयाबीन के पकवान को बनाओ।
कुत्तों की आत्मा भी होती है? हाँ मालिक, हम कुत्तों को सभी आत्माएं दिखाई देती हैं। मैंने हर तरह की आत्माएं हर रोज देखी हैं। कोई बूढ़ा इंसान, कोई जवान इंसान, कोई जानवर की आत्मा। अच्छा, तो तुम्हें हर तरह की आत्माएं दिखाई देती है? हाँ मालिक, तभी तो आपको बता रहा हूँ कि उस कुत्ते की आत्मा ने कहा कि ये सोयाबीन किसी पकवान के रूप में बनकर जादुई हो जाएगा। पकवान के मसाले इसमें जादू ला देंगे, जिसे कोई भी कुत्ता खाएगा तो वो इंसानों की तरह बोलने लगेगा। अच्छा, मैंने उस सोयाबीन का मंचूरियन के रूप में पकवान बनाकर उसे जादुई बना दिया। हाँ मालिक, मुझे भी बोलना था आपकी तरह, इसीलिए आपको यहाँ पर लेकर आया था मैं। अब से आप जब भी मंचूरियन का ठेला लगाओगे तो मैं आपके लिए ग्राहक बुलाया करूँगा। अरे वाह मोती, तुम सच में मेरा कितना वफादारी से ख्याल रखते हो। मालिक, ये मेरा फर्ज है, आपने मुझे कभी भूखा नहीं रहने दिया।
अगले दिन जब टिल्लू अपना मंचूरियन का ठेला लगाया तो मोती को अपने साथ लेकर आया।
आइए आइए, मेरे मालिक का मंचूरियन खाइए, आइए आइए।
वो देखो, कुत्ता बोल रहा है। चलो उसके यहाँ मंचूरियन खाते हुए उससे बातें करेंगे।
आइए आइए, मेरे मालिक का स्वादिष्ट मंचूरियन खाइए।
तुम्हारा नाम क्या है प्यारे कुत्ते?
मोती नाम है मेरा, अपने मालिक के लिए बोलना काम है मेरा।
वाह, बड़ा होशियार है मंचूरियन वाले भैया। ये जादू कैसे हो गया? ये कुत्ता बोलने कैसे लग गया?
सब ऊपर वाले की मेहरबानी है साहब। एक दिन मंचूरियन खाया और अचानक ही बोलने लग गया।
भैया, मैं हर रोज आऊंगा इस प्यारे कुत्ते से बात करने के लिए।
हर रोज मंचूरियन खाएंगे ना?
अरे बिल्कुल भैया, अभी मैं वापस जाके अपने पूरे परिवार को लेकर आऊंगा।
<laughs> बिल्कुल साहब, जरूर आइएगा।
धीरे धीरे मोती के साथ बात करने के लिए सैकड़ों की भीड़ रोज टिल्लू का मंचूरियन खाने के लिए रुकने लग गई। टिल्लू का व्यवसाय उस सोयाबीन से बने जादुई मंचूरियन की वजह से इतना प्रसिद्ध हो गया कि वो दूर दूर तक ख्याति पाने लग गया। कुछ ही दिनों में टिल्लू का आलीशान बंगला और गाड़ी आ गया। टिल्लू और मोती की जिंदगी पूरी तरह से रईसों वाली हो गई।